दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bestnotestutorials में। मेरा नाम है रोशनी और मैं अपने वीडियोस में आप लोगों को लिटरेचर से रिलेटेड क्वेश्चंस एंड आंसर्स कराती हूँ और कुछ एग्ज़ाम्स आप लोगों के अच्छे गए, कुछ एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, उसके लिए आपको प्रिपरेशन करना है। लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि जो एग्ज़ाम्स आपके अच्छे नहीं गए उसको लेकर आप डिप्रेस मत होइए। उससे अलावा आप क्या कर सकते हैं, जो आने वाले एग्ज़ाम्स हैं उसका मन लगाकर प्रिपरेशन कीजिए ताकि जो भी रिग्रेट्स हैं वो रिग्रेट्स न रहे। आपने कैसा किया नहीं किया वो तो रिज़ल्ट ऑटोमेटिकली बता देगा, लेकिन अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो प्लीज़ अभी जो आने वाले एग्ज़ाम्स हैं उसके लिए प्रिपरेशन अभी से शुरू कर दीजिए और इतना प्रिपरेशन कीजिए कि आपको लास्ट मोमेंट में बिना रिवीजन के भी आप एग्ज़ाम के लिए रेडी हो। मेन प्रॉब्लम हम लोगों के स्टूडेंट्स का क्या होता है कि वो सोचते हैं एग्ज़ाम आने के लिए एक महीना है, डेढ़ महीना है, तब प्रिपरेशन करेंगे, जो कि टोटली रॉन्ग है। अभी से आप एक एक टॉपिक को शुरू कीजिए, जो भी हम लोग शेयर करते हैं उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, पीडीएफ चाहिए हम लोगों से मांगिए, हम लोग प्रोवाइड करेंगे, लेकिन अपना प्रैक्टिस मत छोड़िए। ऐसे करने से गैप आ जाएगा, आप लोगों का पढ़ने का मन भी नहीं करेगा। और अचानक से जब शुरू करते हैं रिवीजन वर्क, तब क्या होता है कि क्या-क्या चीज़ याद करूँ, है ना, दिमाग में नहीं रह पाता। लेकिन आप पहले से ही अगर प्रैक्टिस करते हैं कि मुझे ये पर्टिकुलर टॉपिक के लिए इतना मिनट डिवोट करना है, डिवोट करना है, ठीक है, और नेक्स्ट टॉपिक के लिए उससे ज़्यादा या कम, डिपेंडिंग अपॉन द टॉपिक, ठीक है। तो अगर टॉपिक बहुत लेंदी है, जैसे रोमियो एंड जूलियट हो गया, नेक्स्ट पिगमालियन, उसके बाद है हम लोगों का मिडसमर नाइट्स ड्रीम, ये बहुत सा बहुत लंबे ड्रामाज हैं, प्लेज हैं, ठीक है, जिसको आपको ज़्यादा टाइम देना है। तो मैं क्या चाहती हूँ कि आप रोज़ पढ़ें, रोज़ थोड़ा बहुत नोट बनाएं, ताकि एक रूटीन जो है एज ए स्टूडेंट जो स्कूल रेगुलरली जाता है, वापस आने के बाद अपना होमवर्क करता है और अपने पेरेंट्स को सुनाता है पढ़ के कि हाँ मैंने आज इतना रेडी किया, वैसे ही आप लोगों को भी एक सिस्टमेटिकली प्रिपरेशन करना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपकी आदत बिगड़ जाएगी और आप परफॉर्म अच्छा नहीं कर पाएंगे, जो कि हम लोग नहीं चाहते। तो चलिए आज के वीडियो के बारे में डिस्कशन शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने बनाया था dover's beach पार्ट 1, ठीक है, उसमें फर्स्ट स्टैंजा और उससे रिलेटेड इंट्रोडक्शन और राइटर्स का डिस्क्रिप्शन मैंने बताया, description in the sense history, okay, उन वो कहाँ जन्मे थे, क्या किया उन्होंने और उनका क्या इम्पैक्टफुल रिएक्शन था जब वो पोइट्री लिख रहे थे डोवर्स बीच, ऑलराइट। तो पार्ट वन आई होप आपने प्रिपेयर किया होगा। अभी मैं पार्ट टू आप लोगों के सामने रख रही हूँ, तो आप लोगों को प्रिपेयर इसके लिए करना है। चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास, जिसका टॉपिक है Dover's Beach by Matthew Arnold. आज की क्लास में जाने से पहले मैं आप सभी को बता दूँ, ये जो कोर्सेज आपके सामने डिस्प्ले हो रही हैं, इन सभी का नोट्स हम लोगों के पास मौजूद है। अगर आप चाहते हैं कि आपको ये टॉपिक्स प्रिपेयर करके जाना है एग्ज़ाम्स में, तो जो स्क्रीन पे नंबर है उस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है कौशिक सर का, और आप ईमेल कर सकते हैं Kaushik one zero two zero at the rate Gmail dot com. तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। ओके, फर्स्ट स्टैंजा मैंने ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो में कर लिया, तो आज मैं स्टार्ट करूंगी सेकंड स्टैंजा से। ओके, तो टॉपिक इज़ dover beach. हम लोगों का टॉपिक है dover beach, और सेकंड स्टैंजा से मैं शुरू कर रही हूँ क्योंकि इससे पहले का पोर्शन मैंने ऑलरेडी पार्ट वन में कंप्लीट कर चुकी हूँ। ठीक है, चलिए रीड करती हूँ मैं। Sophocles long ago heard it on the Aegean, and it brought into his mind the turbid ebb and flow of human misery we. See, Sophocles कौन थे, सबसे पहले हम लोगों को ये जानना है। सोफोकल्स एक ग्रीक ड्रामेटिस्ट थे, एक ग्रीक ड्रामेटिस्ट, ओके, एक ग्रीक ड्रामेटिस्ट थे और ये बहुत ही फेमस है, ठीक है, बहुत ही फेमस प्लेरिट हैं या फिर ड्रामेटिस्ट हैं, जो कि लिखा करते थे 497 BC, okay, to 405 BC। ये एक्चुअली इनका बर्थ ड्यूरेशन है, ठीक है। बर्थ हुआ था 497 में और वो दुनिया से चल बसे थे 405 में। और बीसी, बीसी आपको पता होगा कि जब भी हम बीसी कर लगाते हैं तो उल्टा गिनती होता है। जब क्राइस्ट, जीसस क्राइस्ट बॉर्न हुए थे, उनका जन्म हुआ था, उसके बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं जब हम लोग ये नंबरिंग लिखते हैं। सो बिफोर क्राइस्ट जब भी लिखना है तो ये पहले ज़्यादा नंबर होगा, उसके बाद कम, ये याद रखिएगा।
ओके, तो सोफोकल्स एक ग्रीक ड्रामाटिस्ट हैं और ये पोएट भी हैं, ठीक है। तो Sophocles long ago heard it on the Aegean and it brought. Aegean क्या है मैं आपको बताती हूँ। एजियन एक सी है, ठीक है, सी है, समुद्र है। कहाँ पे है? ये है यूरोप और अफ्रीका के बीच, यूरोप और अफ्रीका के बीचों बीच है एजियन सी, ठीक है। तो सोफोकल्स कभी एजियन सी को देख के उनके दिमाग में ख्याल आया। ओके, ये कंपैरिजन हो रहा है MATTHEW ARNOLD जो कि डोवर्स बीच में बैठ के समुद्र की ओर देखते हैं और वो समुद्र के जो लहरें हैं उसको कंपेयर करते हैं बहुत सारे चीज़ों से। फर्स्ट ऑफ ऑल मिजरीज के साथ कंपेयर करते हैं वो वेव्स को, ठीक है, वेव्स या फिर टाइड को, हिंदी में बोलेंगे तो हम लोग ज्वार भाटा उसको बोलते हैं, ठीक है। तो जो ज्वार भाटा आ रही है जा रही है उसको ह्यूमन मिजरी के साथ में कंपेयर कर सकते हैं और ह्यूमन फेथ के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है, according to the poet MATTHEW ARNOLD. Alright, तो मिजरी के साथ कैसे कंपेयर करते हैं पहले बता दो, उसके बाद मैं सोफोकल्स पे आऊँगी। मिजरीज ऐसा नहीं है कि लाइफ में हमेशा एक लेवल पे होता है, ठीक है, कभी ज़्यादा कभी कम, कभी होता ही नहीं है, ओके। और फेथ भी वैसा है, जब इंसान का जो विश है, जो भी हम चाहते हैं वो फुलफिल हो जाता है। मान लीजिए आज मैं मंदिर गई या फिर चर्च गई या फिर मस्जिद गई और मैंने कुछ भगवान से मांगा और वो शाम को घर वाते, वापस आते आते वो फुलफिल हो गया, तो क्या होगा, मेरा फेथ जो गॉड में है, भगवान में है, वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। और कभी बहुत बार मांगने पर भी, बहुत बार रिक्वेस्ट करने पर भी भगवान वो चीज़ नहीं देते जिसके लिए हम इच्छुक हैं, ठीक है। तो फेथ क्या होगा, पहले तो ऊपर था, अभी क्या होगा, डाउन, समटाइम्स नील, ठीक है। तो जैसे लहरें आती हैं और किनारे पे टकरा जाती है, यही ग्राफ हमको मिलता है मिजरी में भी और फेथ में भी, ठीक है। तो MATTHEW ARNOLD, MATTHEW ARNOLD क्या कर रहे हैं, वो कंपेयर कर रहे हैं ज्वार भाटा को मिजरी और फेथ में। फेथ भी इंसान का कम हो रहा है, कभी ज़्यादा होता है, और मिजरी भी, ठीक है। तो ये जो dover beach के पास बैठ के MATTHEW ARNOLD या फिर स्पीकर नोटिस कर रहे हैं ज्वार भाटा को, सेम सिचुएशन तब भी हुआ होगा जब सोफोकल्स, ओके, जब सोफोकल्स उनके टाइम में, ठीक है, ये बहुत ही साल पहले का बात है जबकि सोफोकॉल्स हुआ करते थे। ड्रामाटिस्ट जो बिफोर क्राइस्ट, जीसस क्राइस्ट के जन्म लेने से पहले लिखा करते थे, उनके एज में भी वैसे ही प्रॉब्लम्स आती होंगी, ह्यूमन प्रॉब्लम्स, और ह्यूमन का फेथ भी वैसे ही होगा, कभी ज़्यादा कभी कम। तो ये सोफोकॉल्स कहाँ, कैसे उनको याद आया इसके बारे में? जब वो एजियन सी को देख रहे थे। एजियन सी कहाँ पे है? ये है यूरोप और अफ्रीका के बीचों बीच। ठीक है, क्लियर हो गया आप लोगों को? ओके, चलिए मैं आगे बढ़ती हूँ। And it brought into his mind the turbid ebb and flow. अभी देखिए यहाँ पे सोफोकॉल्स एजियन सी पे बैठ के, ओके, एजियन सी के पास रुक के या खड़े होके वो नोटिस करते हैं कि ह्यूमन का माइंड जो है वो कभी ऊपर होता है और कभी नीचे। ठीक है, एब का मतलब है लेस होना या फिर कम होना। ओके, यहाँ पे कम क्या होता है? फेथ। कम क्या होता है? ह्यूमन मिजरी। ओके, इसका कहना ये है, इस लाइन का मतलब ये है कि अगर मॉडर्न पीरियड हो, just a second, modern period हो या फिर एंशियंट पीरियड हो, ओके, या फिर मिडिल एज हो, तीनों एज में ह्यूमन सफरिंग्स सेम था, सेम है और सेम रहेगा। इसका मतलब ये मिजरी जो है वो कभी ज़्यादा कभी कम, ओके, और वैसे ही इंसान का फेथ भी चेंज होते रहेगा। कुछ मिला तो भगवान के ऊपर फेथ बढ़ जाएगा और कुछ नहीं मिला तो उनका फेथ घट जाएगा। वो यह नहीं सोचेंगे कि भगवान वो चीज़ हम लोगों को नहीं देते जिसको हम हैंडल नहीं कर सकते। ओके, या फिर हो सकता है कि हम लोगों के नसीब में हार्ड वर्क करने के बाद ही वो अचीव हो सके, वो पोस्ट जो है या फिर कोई चीज़ है या फिर कोई रिलेशनशिप है, जो भी है related, okay, human misery related to those things, उसमें क्या है कि अगर लिखा है नसीब में हार्ड वर्क करके ही मिलेगा, ओके, तो हार्ड वर्क तो करना पड़ेगा, है ना। ऐसा नहीं है कि भगवान से प्रे किया और हमको मिल गया। हम लोगों को कभी भी ये कनेक्शन नहीं बनाना है कि भगवान मुझे ये दो तब मैं आप पे फेथ रखूँगा। हम लोगों को जब हम लोगों के you know desires fulfil नहीं होते तब भी भगवान पे भरोसा रखना है। ऐसा नहीं कि ज्वार भाटा की तरह कम या ज़्यादा हो जाए। ओके, यही यहाँ पे कहा गया है। सोफोकल्स का मेंशन इसलिए हुआ क्योंकि वो बहुत बुजुर्ग कह सकते हैं। ओके, लिटरेचर के मामले में बुजुर्ग हैं, उन, उन्होंने भी प्रॉब्लम्स देखा था और ह्यूमंस के नेचर कैसे चेंज होता है वो देखा था, और MATTHEW ARNOLD जिसने dover beach लिखा है उन्होंने भी ये देखा है। तो समय जितना भी चेंज हो जाए, जो ह्यूमन रेस है वो सभी एक जैसे ही रहते हैं, उनका प्रॉब्लम सेम होता है, उनका वर्क कल्चर सेम होता है और फेथ भी सेम होता है, कभी ऊपर कभी नीचे और कभी ज़्यादा कभी कम होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Of human misery we find also in the sound or thought, hearing it by this distant northern sea. अभी देखिए साउंड की बातें हो रही हैं। साउंड कहाँ से प्रोड्यूस हो रहा है? वेव्स, जो कि समुद्र में, जो कि समुद्र, समुद्र कौन सा है? एजियन सी। ओके, अभी हम लोग बात कर रहे हैं एजियन सी के, dover beach के बारे में बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों को कंपेयर करना है सोफोकल्स के टाइम के साथ। ओके, अभी का सिचुएशन और सोफोकल्स का टाइम कैसा था। तो एजियन सी में देख के सोफोकल्स को ये पता लगता है कि ह्यूमन मिजरी है। अभी साउंड को हम लोगों को फोकस करना है। साउंड वेव्स जो कि प्रोड्यूस हो रही है समुद्र के किनारे, वो सुन के, okay, hearing it by this distant northern sea, ये साउंड को सुन के उनको ह्यूमन मिजरी के बारे में ख्याल आता है, क्योंकि दूर से वो इतना हाइट दिखता है और बहुत शोर से वो न-, अ, यू नो, समुद्र के किनारे आती है। तो जितना प्रॉब्लम, सॉरी, जितना साउंड यहाँ पे क्रिएट करती है, जैसे जैसे एज या फिर बैंक के ऊपर आती है ये टाइड, ये वेव, वो उतना ही साउंड कम हो जाता है। ठीक है, इसका हम लोग एक कह सकते हैं कि जितना प्रॉब्लम दूर से बड़ा लगता है, जैसे जैसे हम उसको सॉल्व करने के लिए छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देते हैं, तब वो कम हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे क्या था, बड़ा सा वेव था, जैसे यहाँ पे आया तो उसके जो पार्ट्स थे वो कम होते गए, उसका इंटेंसिटी, उसकी तीव्रता कम होती गई। ठीक है, तो वैसे ही है ह्यूमन का मिजरीज, जिस तरीके से हम लोग इसको देखेंगे वैसे ही पाएँगे। अगर हम इसको बड़ा सोचेंगे तो बड़ा दिखेगा, या फिर उसको हम बोलेंगे कि नहीं मैं इससे डील कर सकती हूँ या सकता हूँ और इसको मुझे एक एक करके डील करना है, ऐसा नहीं कि सबको एक साथ हैंडल कर लें हम लोग। ठीक है, तो ह्यूमन का प्रॉब्लम क्योर कर सकते हैं, उसको सॉल्व कर सकते हैं अगर हम लोग डिटरमाइंड रहें कि ये प्रॉब्लम हम लोगों से सॉल्व हो जाएगा। ओके, और जितना प्रॉब्लम बड़ा दिखता है उतना होता नहीं है, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम्स भगवान हम लोगों को देते हैं या फिर भगवान हम, अ, वो प्रॉब्लम से मिलाते हैं, उस वक्त वो प्रॉब्लम से लड़ने की क्षमता भी देते हैं, लेकिन हम लोग नहीं देख पाते हैं उसको। तो वही फेथ जनरेट करना है मॉडर्न लोगों में, ठीक है। वो फेथ अगर जनरेट हो जाए तो किसी भी एज में किसी भी इंसान को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए, जो मैंने रिवाइज़ किया, जो मैंने एक्सप्लेन किया, उसको क्विकली रिवाइज़ करते हैं यहाँ पे। ओके, चलिए। In the second stanza, it is an allusion to the famous tragic poet Sophocles. ठीक है, सी एल्यूजन मतलब किसी चीज़ को दिखा के कंपेयर करना, ठीक है। जैसे रामायण का कोई कैरेक्टर दिखा के अगर मैं कंपेयर करती हूँ कि वो लड़का राम जैसा है, वो लड़की सीता जैसी है, तो ये हो गया एल्यूजन, हम लोग कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कंपेयर कर रहे हैं, सोफोकल्स को MATTHEW ARNOLD और स्पीकर जो भी पोएट्री में है, जो कि dover beach में बैठ के देख रहा है और वही सिचुएशन सोफोकल्स ने भी देखा था, तो यहाँ पे कंपैरिजन है। ओके, द डिस्पोंडेंट, डिस्पोंडेंट मतलब बहुत ही दुखी, एंड मोनोटोनस साउंड, मोनोटोनस मतलब जो बार बार होती है, जिसमें कोई नया चीज़ नहीं है। तो monotonous sound of the waves reminds him of the despair with which Sophocles observed the misery and suffering of human beings in life as he heard the melancholic sound of the waves of the Aegean Sea. तो सोफोकल्स को भी, जैसे मैंने अभी बताया, मिजरीज रिमाइंड होता है तब जब वेव्स के साउंड वो सुनते हैं। उनको भी वही लगता है कि वेव्स जैसे आते हैं वैसे ही प्रॉब्लम्स इंसान के लाइफ में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The poet too finds himself deeply, deeply affected by the tragic aspect of the sea and the human faith. अभी मैंने एक्सप्लेन किया आपको कि ह्यूमन फेथ फ्लक्चुएट होते रहता है। जैसे लास्ट टाइम देखा था ना हम लोगों ने कि जिस तरह लाइट पानी में नहीं स्टेबल रहती, वैसे ही फेथ भी इंसान का स्टेबल या फिर अडिग नहीं रह सकता। Nobody is free from the eternal sufferings that human beings find themselves in. Human being का नाम ही है सफरिंग्स। बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, सभी के अपने अपने प्रॉब्लम्स हैं और वो प्रॉब्लम्स कभी भी हटाए नहीं जा सकते हैं। मिनिएचर या फिर छोटा से छोटे फॉर्म में भी वो रहेगा ही। इसलिए इंसान कभी संतुष्ट नहीं होता। ओके, अगर संतुष्ट है तो वो झूठ बोल रहा है। किसी न किसी फॉर्म में कुछ ना कुछ दिक्कत ह्यूमन बींग्स को होती ही रहती है। <clears throat> The disordered rise and fall of human misery is symbolic to the ebb and flow of the sea waves. मैंने बोला ह्यूमन मिजरी कभी ज़्यादा कभी कम होता है, वैसे ही कभी कम, एब मतलब लेस, मैंने बताया आपको कम होना, ठीक है। उसी तरह से जिस तरह से सी वेव्स आते जाते रहते हैं, ओके, कभी ज़्यादा होता है कभी कम, कभी हम लोग उसको हैंडल कर पाते हैं, कभी क्या होता है कुछ डैमेज हो जाता है अपने लाइफ में जब हम लोग सी वेव्स को हैंडल नहीं कर पाते, जैसे कि सुनामी है। ओके, सुनामी को हम लोग हैंडल नहीं कर पाए, इसलिए इतना डिज़ास्टर हुआ है ना। तो किसी किसी के लाइफ में ऐसा प्रॉब्लम होता है। ओके, उसको अवॉइड हम लोग नहीं कर सकते और इसका, इसको भगवान की इच्छा मानकर एक्सेप्ट करना पड़ता है हम लोगों को। Right. The sea is an archetypal image invested with the sentiment of divine dignity. यहाँ पे देखिए, sea is an archetypal, archetypal मतलब ओरिजिनल मॉडल, ओरिजिनल, ठीक है, original image invested with the sentiment of divine dignity. जो सी है वो एक नेचुरल एंटिटी है, नेचर का एक पार्ट है, ओके, और उसको डिवाइन कंसिडर कर सकते हैं, इसमें कोई आर्टिफिशियल चीज़ नहीं है। और सी रिप्रेजेंट करता है <clears throat> एक्सक्यूज मी डिवाइन डिग्निटी को, जो कि भगवान से ही प्राप्त होती है, भगवान से ही मिलती है। और जो नेचर है उसके अलावा कोई भी डिवाइन नहीं है। जो भी चीज़ ह्यूमन बीइंग ने बनाया वो आर्टिफिशियल है। तो जो भी भगवान ने बनाया उसको सेंटिमेंट्स के साथ बनाया, जिसको हमको रिस्पेक्ट करना है। चलिए दूसरे पॉइंट देखते हैं। The faith in the religion that owing to advancement in science and materialism was rapidly losing its significance is compared to a sea. अभी मैंने बोला आपको कि ये सी जो है वो नेचुरल एंटिटी है और जो ह्यूमन बीइंग ने बनाया वो आर्टिफिशियल और टेम्पररी, ठीक है। जो भी मॉडर्न साइंस ने हम लोगों को दिया है, ओके, जो भी हम लोगों की लाइफ को ईज़ करने के लिए मा-, कुछ भी मान लीजिए टीवी, फ्रिज या फिर मशीनरी, जो भी चीज़ें हैं वो आर्टिफिशियल है। इसका एंड कहीं ना कहीं होता ही है और इसका जो प्लस पॉइंट है उससे ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट है, ठीक है। तो अगर हम लोग नेचर के साथ कनेक्टेड रहेंगे तो बेनिफिट्स ही बेनिफिट्स हैं, इससे नेचर डैमेज भी नहीं होगा। और जो हम लोग एक कनेक्शन बनाते, पहले क्या होता था कि हम लोग नेचर की पूजा करते थे तो हम लोग डायरेक्टली नेचर से कनेक्टेड थे। पूजा करने का मतलब क्या है कि हम लोग उसको चोट नहीं पहुंचाएँगे। जैसे मान लीजिए कोई प्लांट है जिसको हम लोग पूजते हैं, मान लीजिए तुलसी की पूजा हम लोग करते हैं, तो हम लोग थोड़ी ना, अ, तुलसी जी को मारेंगे या फिर, अ, उसको केयरलेसली रखेंगे, ऐसा नहीं होगा ना। तो वही यहाँ पे बताया जा रहा है। एग्जाम्पल के लिए मैंने तुलसी दिया था। यहाँ पे जो सी है वो नेचर का एक पार्ट है, ओके, और जो भी एडवांसमेंट में मिला है, अ, साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एडवांसमेंट से रिजल्ट मिला है, वो हम लोगों के लिए लॉन्ग रन में दूर तक अगर देखा जाए तो वो हम लोगों को डिवास्टेटिव जगह पे पहुंचाते हैं, न कि कंस्ट्रक्टिव। ठीक है, तो वही यहाँ पे डिस्कस किया गया है कि जो भी है फेथ हम लोगों को रखना है भगवान पे कि वो जो करते हैं वो सही करते हैं। A sense of doubt and despair pervaded the Victorian era, leaving man vulnerable and dejected. See, Victorian era में जब भी इंसान ने अपना प्रोग्रेस किया नेचर को भूल के, तब वो वल्नरेबल मतलब डिस्ट्रॉय होने वाले थे, डिजेक्टेड मतलब बहुत ही उदास होना। ओके, ये उदासी किस लिए है अभी मैं आपको बताती हूँ। मान लीजिए किसी का you know, five thousand salary है, किसी लेबर का फाइव थाउजेंड सैलरी है, वो उसमें अपना घर चला रहा है। ओके, लेकिन अगर घर वाले बोलते हैं कि मुझे इस महीने ये टेलीविज़न ला के दो, ओके, तो वो कहाँ से कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, उदास हो जाएगा। ठीक है, वैसे ही विक्टोरियन एरा में क्या था, ह्यूमन के, ह्यूमंस के ग्रीड्स बढ़ते जा रहे थे। ओके, बढ़ते जा रहे थे। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ जिसकी वजह से एक के बाद एक, एक के बाद एक कमोडिटीज़ बढ़ती गई, कमोडिटीज़ के लिए मार्केट बढ़ते गए और जैसे जैसे पैसे आते गए वैसे वैसे इंसान को, इंसान लालची होता गया और जो भी एक पीसफुल लाइफ जी रहे थे उनका पीस डिस्ट्रॉय हो गया। और अभी बहुत सारी चीज़ you know भगवान को मांगने लगे कि मुझे ये दिला दो, मुझे ये कर दो, मुझे वो कर दो। तो हर समय ये पॉसिबल नहीं होता। अपने हाथों में जो पॉसिबल है उसका हम लोग सर्टेनिटी दे सकते हैं कि हाँ आज मैं मेहनत कर रहा हूँ तो ठीक है हंड्रेड की जगह टू हंड्रेड में कमा सकता हूँ दिन में, लेकिन ऐसा नहीं कि हंड्रेड रुपीज़ हाथ में है और टू थाउजेंड का एक्सपेक्टेशन करें। तो यही प्रॉब्लम था विक्टोरियन एरा के ह्यूमंस का, जिसकी वजह से वो डिस्ट्रक्टिव फेज़ में पहुंच चुके थे और बहुत ही उदास थे। डिजेक्टेड मतलब बहुत ही उदास, ठीक है। The spiritual and religious faith that was once unbreakable was shivering now. Once upon a time, religious faith को utmost priority देते थे। ओके, लोग भगवान पे विश्वास करते थे और गॉड फियरिंग भी थे, भगवान से डरते थे और उनकी बातें सुनते थे कि ये नहीं करना है, दूसरे को चोट नहीं पहुंचाना है, लालच नहीं करना है। लेकिन जैसे जैसे मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ आए तो उनका फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो अच्छी बातें थी वो सुनने का टाइम नहीं था, मंदिर मस्जिद चर्च जाने का टाइम नहीं था जहाँ पे कि अच्छी बातें होती हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि वो सोचे कि हम ही ऑल इन ऑल हैं। ह्यूमन बीइंग्स स्टार्टेड थिंकिंग कि मेरे हाथ में पावर है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। इसकी वजह से भगवान पे फेथ वो कम हो गया और ये फेथ ऐसे स्टेट में पहुँच गया जहाँ पे कि हम लोग ए बस नाम के लिए इसको देख पाते हैं। दुनिया में हार्डली एक ऐसे, मतलब ऐसे व्यक्ति हैं जो कि भगवान से डरते हैं, ठीक है। तो यही कहना है सेकेंड स्टैंजा का। चलिए आगे बढ़ते हैं। Third stanza, the sea of faith was once too at the full and round earth's shore lay like the folds of a bright girdle furled. चलिए यहाँ पे जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स है पहले उसके बारे में बता दूँ। <clears throat> गर्डल मतलब एक बेल्ट जैसा कोई चीज़, ठीक है, बेल्ट जैसा चीज़ जो कि किसी चीज़ को सराउंडिंग मतलब गोल करके वो बांधे रखता है। ओके, अनफोल्ड मतलब जो कि ओपन नहीं है। अगर ये बेल्ट को ओपन कर दिया जाए तो जो भी इसके चीज़, जो इस, जो भी इसके अंदर चीज़ है वो बाहर निकल जाएगी, है ना। तो उसको स्टॉप करने के लिए ये जो गर्डल है उसको बांध के रखना पड़ता है, बेल्ट को बांध के रखना पड़ता है। ऑलराइट, तो गर्डल का मतलब ये है। चलिए इसको देखते हैं कि ये पोइट्री में क्यों यूज़ किया है। जैसे मैंने बताया आप लोगों को कि फेथ जो है वो घट रहा है, कभी फुल होता है कभी कम होता है। जब फुल होता है तो फेथ हाई होता है, और जब शोर पे आता है, अर्थ शोर मतलब एंड ऑफ समथिंग, ठीक है, वो लास्ट स्टेज है। जब शोर पे आता है उसके बाद में वेव्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, उसके बाद उनको कोई और जगह नहीं है जहाँ पे जा सके, इसलिए धीरे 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 उनका अस्तित्व जो है वो कम हो जाता है या फिर गुम हो जाता है। Lay like the folds of a bright girdle furled. Okay, तो इसको जो अर्थ है उसमें जो भी लोग रहते हैं उसको राउंड करके फेथ जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है गर्डल या फिर बेल्ट, ओके, जो फेथ है उसको बांधे रखना है यहाँ पे। ओके, और ये अंदर है अर्थ, अर्थ मतलब अर्थ के लोग, जिसको फेथ पे बिलीव करवाना है। और इसके लिए एक गर्डल जो बेल्ट है उसको अनफर्ल्ड, सॉरी फर्ल्ड नहीं करना है, इसको अनफर्ल्ड वे में बांधे रखना है इसको। दैट मीन्स जो भी ह्यूमन बींग्स है उसका जो फेथ है उसको इंटैक्ट रखना है, उसको तोड़ना नहीं है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रही है। अगर नहीं आ रही है तो प्लीज़ स्क्रीनशॉट लीजिए और व्हाट्सएप कीजिए कि वो चीज़ आपको नहीं समझ में आया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
But now I only hear its melancholy long withdrawing roar. एक समय था जब गर्डल की तरह फेथ हुआ करता था दुनिया वालों के मन में, लेकिन अभी मेलनकली है, मतलब सैड सिचुएशन है, बहुत ही उदास सिचुएशन है। यहाँ भी हम लोग क्या देख पाते हैं, it's melancholy long withdrawing roar. Roar मतलब जो समुद्र में आवाज़ होती है, जो कि किसी भी तरीके से, अ, जन्मा हो, जैसे वेव से या फिर आंधी तूफान आता है तब भी रोर होता है। रोर मतलब प्लेजेंटनेस को नहीं दर्शाता, ठीक है, कुछ डेंजरस, कुछ डरावना ऐसा है। Retreating to the breath of the night wind, breath of the night wind, down the vast ages, drear and naked shingles of the world. अभी देखिए, जो शोर पे वेव्स आ रहे थे वो क्या करेंगे, वो रिट्रीट कर रहे हैं, वापस जा रहे हैं। ओके, वो दूर से आए, ओके, वेव्स दूर से आए और जो शोर पे था, ओके, शोर पे जो भी स्टोन्स या फिर पेबल्स थे उस पे टकराए और फिर वापस चले गए। ओके, जो भी पानी था वो वापस चला गया। तो अभी हाथ में क्या रहा, जो छोटे-छोटे पेबल्स थे शोर पे, ओके, यहाँ से सी शुरू होता है, ओके, जो पेबल्स थे वो नेकेड हो गए। ओके, क्योंकि वो पानी के साथ में जो भी सैंड था, ओके, सैंड से जो पेबल्स कवर हो रखे थे वो सभी सैंड्स को भी वेव्स ने क्या किया, लेके बहा दिया। अभी जो भी चीज़ें यहाँ पे हैं, ये शोर में हैं, वो नेकेड हैं। ओके, हम लोग ओपनली देख सकते हैं pebbles, okay, naked shingles, shingles मतलब पेबल्स और द स्मॉल स्टोन्स। ओके, बीच में हम लोग स्टोन्स देखते हैं और सैंड देखते हैं। सैंड को ऑलरेडी पानी बहा ले जा चुका है, तो हम लोग क्या देख पाते हैं, नेकेड स्टोन्स। इसका मतलब ये है कि बिना फेथ के हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल रिस्पेक्टफुल नहीं रह सकते, हम लोगों की कोई आइडेंटिटी नहीं रहेगी। ओके, वो बीच, बीच नहीं रहेगा अगर वहाँ पे उसको आइडेंटिफाई करने वाले चीज़ें न रहे। ओके, उसके कैरेक्टर्स वहाँ पे नहीं रहे। दैट मीन्स सैंड, पेबल्स और जो स्लोप एरिया है वो सब, ठीक है, सब कुछ नेकेड हो जाएगा। नेकेड, कुछ भी नेकेड हो तो वो रिस्पेक्टफुल नहीं रहता, वो आदर के लायक नहीं रहता। वैसे ही हो जाएगा इंसान विदाउट फेथ, उसको कोई रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी, वो इंसान की कैटेगरी में भी नहीं आएगा, क्योंकि फेथ या फिर इमोशंस, ओके, भगवान के और भी हम लोगों का इमोशन है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो कि जानवरों को नहीं है, ठीक है। तो बिना रिस्पॉन्सिबिलिटी के अगर हम लोग रहते हैं तो हम लोग इंसान कहलाने के लायक नहीं हैं। इसलिए जिस तरीके से बालू निकलने के बाद पेबल्स ओपन हो जाते हैं, वैसे ही हम लोग भी ओपन हो जाएंगे। अगर ओपन मतलब नेकेड हो जाएंगे, अगर फेथ हम लोगों के दिलों में नहीं रहा। चलिए आगे बढ़ते हैं थर्ड पैराग्राफ में, थर्ड स्टैंजा में। चलिए एनालिसिस देखते हैं इसका। In stanza third, the sea of faith, okay, यहाँ पे देखिए कंपैरिजन क्या हुआ है, फेथ सी के साथ कंपेयर किया गया है। The sea of faith that enveloped, enveloped मतलब कवर करना किसी भी चीज़ को। जब हम लोग चिट्ठी पोस्ट करते हैं तो चिट्ठी को अंदर डाल, अंदर डालते हैं लिफाफे के और बंद करते हैं। वो एनवेलप जो है उसका काम है कवर करना, ठीक है। तो कवर क्या कर रहा है, world, just like a girdle, okay, just like that belt, okay, पूरा दुनिया को कवर कर रहा है या फिर एक डोर में बांधे हुआ है। Girdle is fashioned around the waist of an individual has now receded. Recede मतलब घटना या फिर कम हो जाना। तो ये जो गर्डल है उसका जो टाइटनिंग, जिसका जो गांठ है वो टाइट था पहले, लेकिन अभी लूज़ हो गया है। और लूज़ होने के बाद क्या होगा, धीरे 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 एक एक करके सब चीज़ अंदर का बाहर निकलने लगेगा। तो ह्यूमन बींग्स का भी वही हालत है, एक एक करके दुनिया में फेथ कम हो रहा है। The sea lo-, no longer conducts the act of ablution round earth's human shores. Ablution मतलब जो भी, अम, पानी से रिलेटेड चीज़ है, नहाना, धोना, धोना, ऐसा। तो धोने की जो प्रक्रिया है उससे कंपेयर किया जा रहा है यहाँ पे। जो भी धोने का कार्यक्रम है वो अब नहीं हो रहा, क्योंकि जो वेव था उसी के साथ फेथ भी आता था। अभी फेथ जा चुका है इंसान से, वो धुल चुका है। ओके, धोने के बाद वो कहीं दूर जा चुका है समुद्र में। Next very important point is science questioned and challenged the religion and spiritual ideas, inducing doubts in people's mind. ये बहुत ही important है। ये इसलिए क्योंकि आजकल के जो भी बच्चे हैं वो बहुत सारे क्वेश्चंस करते हैं, क्यों और कैसे। ओके, अगर मंदिर जा रहे हो तो क्यों जा रहे हो, भगवान को प्रसाद चढ़ा रहे हैं तो क्यों चढ़ा रहे हैं, अगर पंडित जी को कुछ दक्षिणा दे रहे हैं तो क्यों दे रहे हैं। ओके, यहाँ पे ऐसा नहीं कि हम लोग वेस्ट कर रहे हैं, दिन में हम लोग कितने चीज़ वेस्ट करते हैं, ठीक है। तो उसका हिसाब किताब नहीं करके जो हम लोग दो चार रुपए का प्रसाद चढ़ाते हैं या <clears throat> जो भी ऑफ़र करते हैं भगवान को या चर्च में या मस्जिद में, ठीक है, उसको अगर कंपेयर किया जाए तो वो <clears throat> वो आर्बिटरी होगा, वो इलॉजिकल होगा, ठीक है, क्योंकि एक फेथ जनरेट करना है यंगस्टर्स के दिलों में, वो नहीं हो पा रहा साइंस की वजह से, क्योंकि लोग सोचते हैं कि हर चीज़ को साइंटिफिकली देखो, लेकिन एक पावर ऐसा है जो कि हर किसी को एक्सप्लेन करके नहीं समझाया जा सकता, ठीक है। चलिए मान लीजिए कि जो अर्थ है वो घूमता है क्योंकि रोटेशन एंड रेवोल्यूशन हो रहा है, दिन और रात हो रही है, सीजन्स चेंज हो रहे हैं, लेकिन उसके पीछे कौन है? जो अर्थ घूम रहा है उसको तो घूमने के लिए एनर्जी चाहिए ना, इंसान को काम करने के लिए एनर्जी चाहिए। हम लोग फूड खाते हैं तो वो फूड किसने बनाया, कैसे बनाया, कैसे हुआ ये? ओके, तो कुछ चीज़ें हैं जिसको कि right from the beginning explain नहीं किया जा सकता, और वो है इटर्नल पावर जो अर्थ के स्टार्टिंग में भी था और अर्थ के डिस्ट्रक्शन जब भी हो, ओके, उसके बाद भी रहेगा। I hope it's clear. The dominating and loud roar of religion faith was now retreating. पहले जो रोर करता था, बहुत you know बहुत जोरों शोरों से लोग फॉलो करते थे रिलीजन को, अभी वैसा नहीं है, वो रिट्रीट हो चुका, वो भाग चुका है कहीं पे। <clears throat> चलिए आगे बढ़। The night wind, sorry, the loud and intense roar of the sea of faith was now replaced by a gloomy and withdrawing roar. जो पहले रोर ऑफ फेथ था, अभी क्या हो गया है? रिप्लेस्ड बाय ग्लूमी। ग्लूमी मतलब सैड, ओके, डल, जिससे कि कोई चेयरफुलनेस नहीं है, कोई हैप्पीनेस नहीं है, कोई भी सिचुएशन को लेके, कोई भी एक्सपीरियंस को लेके, कोई भी एक्ट को लेके ये ग्लूमीनेस, ये सैडनेस हो सकता है। विड्रॉइंग रोर, तो इसको रिप्लेस हो चुका है, ठीक है। अच्छा, जो इंटेंसिफाइड फेथ था वो घट चुका है। इंटेंस मतलब बहुत तेज, तीव्रता, full fledged. Okay, the night wind here symbolizes disbelief and doubt. The night wind, okay, night itself मतलब जिसमें लाइट नहीं है, लाइट नहीं है तो हम लोगों को कुछ दिखता नहीं है, कुछ क्लियर नहीं होता। हम लोग डाउट करते हैं कि वो क्या है, घर है या पेड़ है या फिर कुछ और रखा गया है, वो इंसान है या फिर कोई प्लांट है, ऐसे, ठीक है। तो जब लाइट नहीं होती तब बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग करते हैं जिसके आंसर्स हम लोगों को दिन में ही मिलेगा जबकि लाइट होगी। तो वही नाइट यहाँ पे मेंशन किया गया है। The night wind here symbolizes disbelief. इंसान बहुत डाउट करने लगा है और बहुत क्वेश्चंस करते हैं, डाउट करते हैं। Faith has been darkened by science. Faith जो पहले भगवान के ऊपर लोग ऐसे ही करते थे, साइंस वगैरह की ज़रूरत नहीं थी। ओके, तो अभी साइंस का हेल्प लेके हम लोग बिलीव करना चाहते हैं, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको हम लोग एक्सप्लेन नहीं कर सकते साइंस से। चलिए देखते हैं लास्ट पैराग्राफ, लास्ट स्टैंजा को। Ah love, let us be true to one another, for the world which seems to lie before us like a land of dreams, so various, so beautiful, so new. Okay, यहाँ पे देखिए, अब फाइनली जो स्पीकर है वो अपने लव को बुलाते हैं। ओके, अब यहाँ पे हम लोग प्रेजेंट में आ गए हैं, जो कि डोवर्स बीच में हो रहा है। ठीक है, डोवर्स बीच में हम लोगों ने बताया कि MATTHEW ARNOLD अपना हनीमून मनाने के लिए गए थे और वो dover beach में बैठते हुए उनको ये पोइट्री के बारे में सूझा, थीम जो है वो आया और उन्होंने पोइट्री लिखा। तो वो फाइनली पूरा यू नो वर्ल्ड का टूर करके हम लोग वापस आते हैं और इमेजिनरी टूर, ओके, क्योंकि हम लोग को सोफोकॉल्स में लेके गए, फिर कंपेयर किया गया अर्थ को एक बेल्ट के साथ, उसके बाद में फेथ के बारे में बात हुआ, लोग कैसे चेंज होते हैं वो बताया गया। अब वो प्रेजेंट में क्या चाहते हैं अपने लव से, वो देखते हैं। वो रिक्वेस्ट करते हैं कि लेट अस बी ट्रू, जो फॉल्सहुड हम लोग पाले हुए हैं, ओके, जो फेक पर्सनालिटी हम लोग दिखाते हैं कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मेरे पास इतने प्रॉपर्टी है, मेरे पास ये नॉलेज है, वो सब आर्बिट्ररी है और वो सब फेक है। ट्रू क्या है, ट्रूथ क्या है कि लोगों को विश्वास करना, लोगों के साथ रहना और एक हैप्पी लाइफ जीना। ओके, तो वही स्पीकर बोलते हैं कि ओ लव, लेट्स बी ट्रू, हम लोग सिंसियर होते हैं एक दूसरे को, एक दूसरे के लिए, और जो लैंड ऑफ ड्रीम्स था उसको हटाते हैं। ठीक है, जो भी हम लोग इमेजिन कर रहे थे कि ड्रीम लैंड ऐसा होगा, वैसा होगा, ये कमाऊँगा, ये बनाऊँगा, वो सबको साइड रख के एक ब्यूटीफुल और नया चीज़ को, आइडिया को जन्म देते हैं, या फिर एक नए वर्ल्ड में हम लोग शिफ्ट होते हैं। So various, so beautiful, so new hath really neither joy nor love nor light, nor certitude nor peace for help for pain, and we are here as a darkling plain. अभी देखिए यहाँ पे जो कल होने वाला है, ओके, उसके बारे में हम लोग सर्टेनिटी नहीं दे सकते, सर्टिफिकेट नहीं दे सकते कि कल ये होगा। ओके, तो इसलिए जो भी प्रेजेंट मोमेंट है उसको जॉयफुली जी, जीते हैं। ओके, भगवान को भगवान की ओर एक रिस्पेक्ट रखते हैं, उनसे डरते हैं, जो अच्छे काम है वो करते हैं। और इससे अगर हम लोग अच्छे काम करते हैं तो हम लोग कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि कल को हमारे साथ गलत नहीं होगा। अगर ऐसा नहीं है तो कुछ भी हो सकता है हम लोगों के साथ। Swept with confused alarms of struggle and flight, where ignorant armies clash by night. अभी देखिए, जो भी पेन हम लोगों के लाइफ में हो रहा है वो हटना चाहिए, उसको स्वीप करना चाहिए, झाड़ू बाहर के बाहर करना चाहिए। Okay, swept with confused alarms, swept बाहर के बाहर ना मतलब झाड़ू लगा के उसको साइड करना, ठीक है। तो struggle and flight, confused alarm of struggle and flight. तो क्या करना है हम लोगों को, जो भी कंफ्यूजन है स्ट्रगल और फ्लाइट से रिलेटेड उसको साइड करना है। वह ignorant armies clash by night, ignorant क्योंकि ये आर्मी को नहीं पता कि वो किस लिए लड़ रहे हैं। ओके, ऐसा नहीं है कि वो जो सोल्जर लड़ रहा है उसका दूसरी पार्टी के वो सोल्जर से एक पर्सनल ग्रज है, ऐसा नहीं है। उनको क्या प्रॉब्लम है कि वो डिफरेंट कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं और उनके पॉलिटिशियंस, उनके लीडर्स किसी न किसी वजह से लड़ाई में हैं, जिसकी वजह से आर्मीज़ को फाइट करने के लिए लगा दिया गया है। लेकिन इन सबको हटा के एक नई ज़िंदगी हम लोगों को जीना है, भगवान को विश्वास करना चाहिए, ठीक है। चलिए इसका समरी देखते हैं और एनालिसिस भी करते हैं। In the fourth stanza, the final paragraph opens with an expression of intense despair and sorrow pent up in the mind of the speaker. So here we understand that the intense despair, मतलब जो सैडनेस है वो बहुत ही इंटेंस है, इसलिए स्पीकर का माइंड जो है वो भी पेंट अप, पेंट अप मतलब किसी भी चीज़ में बंधे हुए रहना, जिससे बाहर नहीं निकल सकते हम लोग, ठीक है। पेंट अप मतलब चारों ओर से एक बाउंड्री खींच जाना। तो जो माइंड है स्पीकर का वो भी वैसा ही है, वो भी चार दीवारी के अंदर बंद है, उसको खोलने की ज़रूरत है। ओके, जो मॉडर्न ह्यूमन बींग्स है उसको खोलने की ज़रूरत है अपना माइंड, क्योंकि ह्यूमन बीइंग को ह्यूमन बीइंग के काम आना चाहिए। जो भी प्रोग्रेस हम लोगों ने किया, हम लोग अभी देखते हैं कि वो यूज़लेस है। जितने भी इंडस्ट्रीज बनाए उसकी वजह से जो ग्रीनरी है वर्ल्ड का वो डैमेज हुआ है, जो वाटर है वो डैमेज हुआ है।
जो एयर है वो पॉल्यूटेड हुआ है, तो हम लोगों ने क्या अचीव किया? जो भगवान ने हम लोगों को फ्री दिया था उसके लिए हम लोग पैसा दे के लेना पड़ रहा है। तो ये सिचुएशन किसने क्रिएट किया? ह्यूमन बीइंग्स ने, ठीक है। तो ये जो कन्फाइंड सिचुएशन है उससे बाहर निकलना है और सभी के बारे में सोचना है, ठीक है। Love is evoked as the ultimate solace. Solace मतलब राहत मिलना या देना, with a sense of a certain consolation. So जब तक लव होगा तभी ये जो पूरा प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम लोग निकाल पाएंगे। ये लव है तभी कंसोलेशन है। ओके, दिल में सुकून है कि चलो हम लोगों ने कोई गलत काम नहीं किया। According to the poet, in a world that has been tormented by deception, lies and gloom, love is the ultimate truth. Tormented मतलब tortured. Okay, now human beings tortured है क्यों? क्योंकि वो डिसीव करते हैं, वो उनका जो आइडेंटिटी है वो डिसेप्टिव है। कभी वो कुछ बोलते हैं और धोखा देके फिर कुछ और बन जाते हैं। ओके, तो जो फेक पर्सनालिटी, वो मुखौटा या के कह सकते हैं हम लोग, मुखौटा लगा के चल रहे हैं, उसकी वजह से, और जो झूठ हम लोग बोलते हैं उसकी वजह से हम लोगों का लाइफ डार्क हो गया है, ग्लूम रहते हैं हम लोग, ग्लूमी रहते हैं हम लोग। और इसका जो सल्यूशन है वो है लव, जो कि अल्टीमेट ट्रूथ है। बिना लव के संसार में शांति नहीं फैलाई जा सकती। हमको लव करना, हम लोग उस लव के बारे में नहीं बोल रहे गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड का, हम लोग बात कर रहे हैं हर इंसान जो कि इस धरती पे आया है उसको प्यार मोहब्बत से रहना है दूसरे ह्यूमन बीइंग से, क्योंकि हम लोगों को प्रूव करना है कि हम लोग ह्यूमन बीइंग हैं। ओके, हम लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना होगा। एनिमल्स को कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लोग नहीं फोर्स करते, उन लोग को जो, अम, दिल में रखता है वो करते हैं। That means अपने बच्चे को फूड देना, अपने बच्चे को पालना, वो तो जानवर भी करते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग एनिमल्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दे सकते कि तुमको ये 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 करना है, लेकिन ह्यूमन बीइंग्स रिलायबल है, उन पे डिपेंड कर सकते हैं, इसलिए ये काम हम लोगों के लिए है, ठीक है। तो इसको हम लोग को ध्यान रखना है कि लव स्प्रेड करना है और शांति से रहना है और रहने देना है। The world seems to be like a deceptive land. Deceptive मतलब धोखा या धोखेबाज दुनिया। Land of dreams which culminate, culminate मतलब फाइनली जो प्रोडक्ट आता है, मतलब result. Okay, in one word it is result. Culminates in hopelessness and pain. जैसे हम लोग को इंसान दिखते हैं वैसे नहीं होते, जिसकी वजह से फाइनली हम लोगों को दर्द होता है। दर्द किस लिए? क्योंकि हम लोग होपलेस हो जाते हैं कि इसने ये बोला था वो किया नहीं।
Alright, the reality is contrasted to the appearance and illusion, illusion sorry, we trust life to be. तो जो हम लोगों ने इमेजिनरी दुनिया बनाई है, ओके, इसको कहते हैं making castle in the air, हवा में महल बनाना। तो वो महल सपने में बन सकता है, लेकिन रियलिटी कुछ और है, ठीक है। सपने हम लोग बहुत देखते हैं, हम लोगों को बहुत कुछ चाहिए, लेकिन उसके लिए मेहनत करना पड़ता है। फिर भी हम लोगों के सभी ड्रीम्स पूरा नहीं हो पाता। Life is a cacophony of turmoil. Cacophony मतलब साउंड, ठीक है। साउंड भी कैसा, जिसमें कि बहुत सारे साउंड्स हो, कंक्यूशन, बहुत सारे लोग एक साथ बोलेंगे, जैसे क्लास में सभी बच्चे हल्ला करने लगे तो उसको बोलते हैं कंक्यूशन और कैकोफोनी। तो जो टर्मोइल है ह्यूमन बीइंग्स के लाइफ में, swallowed by the darkling plain where there is no joy, no love, no faith, no certainty, no harmony and no help. तो प्रेजेंट सिचुएशन जो है वो कैकोफोनिक है, जिसमें बहुत शोरगुल है, बहुत टॉर्चर है, बहुत मेहनत करके इंसान पैसा कमाता है, लेकिन वो पैसा भी उसको हैप्पीनेस नहीं दिला पाता। इसलिए वहाँ पे हारमोनी भी नहीं है और कोई हेल्प के लिए रेडी भी नहीं है। Lovers in their common sufferings acquire the comfort of constancy as we as human beings are more often brought together more by sorrow than by happiness. जो लवर्स हैं उनको कंफर्ट है क्योंकि एटलीस्ट कहीं से तो उनको प्यार मिल रहा है, लेकिन ये प्यार जो है उसको हम लोग ज़्यादा स्प्रेड नहीं कर सकते। हम लोगों को स्प्रेड करना है यूनिवर्सल ब्रदरहुड वाला लव, ठीक है। A kind of darkness surrounds human destiny as they clash with each other on vague alarms with a sense of primitivism and savagery. अभी क्या हो गया है, दुनिया जो है वो प्रिमिटिव जैसा बिहेव करता है। प्रिमिटिव मतलब जब हम लोगों के एंसेस्टर्स के पास मॉडर्न टेक्नोलॉजीज नहीं थे तो क्या करते थे, पत्थर से आग जलाते थे, पत्थर वेपन की तरह यूज़ करते थे, जानवरों को मारते थे, खाते थे और जीते थे। तो वही बारबरिक नेचर, ओके, जंगलीपना हम लोगों में आ गया है। किसी भी तरह इंसान को लूटना, किसी भी तरह उनका खून खाना, ओके, इसको लिटरली नहीं लेंगे कि हम लोग खून खा रहे हैं, लेकिन जो पैसा डिसेप्टिव वे में हम लोग स्नैच कर रहे हैं, डॉक्टर्स हो, इंजीनियर्स हो या फिर कोई भी हो उस प्रोफेशन में जो कि इलीगल की ओर जा रहा है, वो सभी को हम लोग पॉइंट आउट कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। उनकी वजह से दुनिया में अशांति फैली हुई है। और सैवेजरी, सैवेज मतलब जो कि दूसरे को हर्ट करने के लिए ऑलवेज रेडी रहते हैं। क्रूर, चालाक, चतुर, लेकिन नेगेटिव वे में, जो धूर्त है, ठीक है, वैसे लोग भरे पड़े हैं और उनको चेंज करना हम लोगों का ड्यूटी है। And the clash is as endless as time and tide. जो क्लैश है, जो प्रॉब्लम्स है, वो हमेशा रहा है और रहेगा। जैसे मैंने आप लोगों को बताया, जब सोफोकॉल्स थे तब भी प्रॉब्लम्स थे ह्यूमन के, और जब प्रेजेंट में हम लोग जी रहे हैं उसमें भी हम लोगों को प्रॉब्लम्स है और ये भी रहेंगे, इसको कभी भी ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो जो क्लैश है वो हमेशा रहेगा टाइम एंड टाइड की तरह। Humanity has lost its substance and spirit as they indulge in meaningless acts of battles and wars and spreading only despair and hopelessness. बिल्कुल सही, जब तक ह्यूमैनिटी अपना आइडेंटिटी को क्वेश्चन नहीं करेंगे तब तक ये सब होते ही रहेगा। Humanity, humanness, okay, being human, ये सब हम लोगों को सोचना है कि हम लोग इंसान हैं और इंसान को इंसान की हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग झगड़ा कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, हम लोग दुख स्प्रेड कर रहे हैं, हम लोग होपलेस बना रहे हैं लोगों को, ओके, कंपटीशन बहुत हो गया है, ये सबको लेके प्रॉब्लम्स हैं। तो इवेंचुअली जो dover beach में हम लोगों ने देखा उसका यही कंक्लूजन है कि हम लोग अपने आप में कोशिश करें कि हम लोग लव स्प्रेड करें rather than fights, and we should not do any provocative lectures और words we should utter. Okay, जब इंसान दूसरे के बारे में सोचते हैं तभी हम लोग सेल्फलेसली काम कर पाएंगे और ये जो फीलिंग है वो जनरेट करना पड़ता है। तो ये कहानी के साथ ही, ये पॉइंट के साथ ही मैं अपनी क्लास को एंड करती हूँ और एक बार फिर से बताती हूँ कि अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि नहीं, नहीं पढ़ेंगे तो एग्ज़ाम को क्लियर करना बहुत ही मुश्किल होगा। आप ब्लाइंड लक पे मत जाइए, ठीक है। Okay, thank you everyone. I will take your leave now. Study well and all the best for your examination. Thank you. This is Roshni signing off.